Vasundhara Raje सरकार पर करप्शन के आरोपों की जाँच की Sachin Pilot की मांग के मुद्दे ने कांग्रेस के बाद अब बीजेपी की सियासत भी गर्मा दी है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh शेखावत ने Sachin Pilot के करप्शन के आरोपों की जाँच की मांग का Vasundhara Raje सरकार पर करप्शन के आरोपों की जाँच की Sachin Pilot की मांग के मुद्दे ने कांग्रेस के बाद अब बीजेपी की सियासत भी गर्मा दी है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh शेखावत ने Sachin Pilot के करप्शन के आरोपों की जाँच की मांग का समर्थन करते हुए सियासी चर्चाएँ छेड़ दी हैं। शेखावत ने कहा, मैं तो कहता हूँ किसी के खिलाफ भी करप्शन का आरोप हो तो जाँच होनी चाहिए, अगर किसी ने भी करप्शन किया तो जाँच होनी चाहिए। पॉलिटिकल कारण से न तो जाँच को रोका जाना चाहिए, न पॉलिटिकल कारण से जाँच करनी चाहिए, निष्पक्ष रूप से जाँच होनी चाहिए। उन्होंने कहा, अगर Gajendra Singh ने भ्रष्टाचार किया है, उसके खिलाफ भी जाँच होनी चाहिए, अगर भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता ने किया तो उसके खिलाफ भी जाँच होनी चाहिए। कम से कम जनता में यह संदेश कभी नहीं जाना चाहिए कि दो या तीन चार लोग मिलकर इस तरह से एक दूसरे को ढकने का प्रयास करें। यह लोकतंत्र की आत्मा की हत्या करने के प्रयास जैसा होगा। Gajendra Singh शेखावत ने उसी लाइन पर बयान दिया है जिस पर Sachin Pilot ने सरकार को आंदोलन का अल्टीमेटम दे रखा है। पायलट ने वसुंधरा सरकार के करप्शन पर कार्रवाई की मांग को लेकर पहले 11 अप्रैल को जयपुर में अनशन किया, फिर 11 मई से पाँच दिन तक अजमेर से जयपुर तक यात्रा निकाली। पायलट ने 15 मई को जयपुर में रैली करके जो तीन मांगे रखी थीं, उनमें एक मांग वसुंधरा सरकार के समय के करप्शन की जाँच के लिए कमेटी बनाने की भी थी। पायलट ने गहलोत के धौलपुर और कुचामन सिटी में दिए बयानों का हवाला कई बार दिया है। इसमें उन्होंने Vasundhara Raje और कैलाश मेघवाल को उनकी सरकार बचाने में सहयोग का जिक्र किया। पायलट ने इशारों में गहलोत वसुंधरा की मिलीभगत के आरोप भी लगाए थे। अब Gajendra Singh भी मिलीभगत के आरोप इशारों में लगा रहे हैं। गहलोत के उनके प्रति तल्खी के कारण पर Gajendra Singh ने कहा, पता नहीं उनके मन में क्या है, लेकिन दो तीन विषय हैं। एक तो उनके बेटे की हार बहुत बड़ा कारण है। पश्चिमी राजस्थान में पहली बार किसी ने Ashok Gehlot के वजूद को चुनौती दी है। कांग्रेस पार्टी में बहुत बड़े बड़े नेता थे। नाथूराम मिर्धा, रामनिवास मिर्धा पुराने जमाने के नेता थे। परसराम मदेरणा, राम सिंह बिश्नोई, खेत सिंह राठौड़, पूनम चंद बिश्नोई जैसे कांग्रेस के बड़े बड़े दिग्गज नेता थे। इन सबका राजनीतिक वजूद समाप्त अगर किसी ने किया तो Ashok Gehlot ने किया। शेखावत ने कहा, भारतीय जनता पार्टी का पश्चिम राजस्थान में कभी कोई बड़ा मास लीडर नहीं था। जसवंत सिंह जी हुआ करते थे, उनका जनता से उतना कनेक्ट नहीं था।
उनको पहली बार लगता है कि किसी जनता के आदमी ने उठ के सीधे मेरे अस्तित्व को चुनौती दी है, मेरे बेटे को चुनाव हरवा दिया है, उनकी तलखी का यह कारण हो सकता है। Gajendra Singh ने कहा, मेरे खिलाफ दर्ज किए गए केस सत्ता और एजेंसियों के दुरुपयोग का सबसे बेहतरीन उदाहरण है। ऑडियो वायरल होने के मामले में चार मुकदमे दर्ज किए गए थे, दो मुकदमे एसीबी में दर्ज किए गए, दो मुकदमे एसओजी में दर्ज किए गए थे। इनमें से राष्ट्रद्रोह के मुकदमे भी दर्ज किए गए थे। पंद्रह दिन तक मीडिया में हल्ला मचाने के बाद उनको पता नहीं कहां से यह ज्ञान हुआ, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा वापस ले लिया गया। एक केंद्रीय मंत्री के खिलाफ इस तरह से आरोप लगा देना, बाद में मुकदमा वापस ले लेना, आप किसी को राष्ट्रद्रोही कह करके पंद्रह दिन तक बदनाम कर दो, फिर मुकदमा वापस ले लो, ऐसा क्या हो गया था? Gajendra Singh ने कहा, वॉयस सैंपल को लेकर मुख्यमंत्री तीन साल से बयान दे रहे हैं। 2020 में जो मुकदमा दर्ज हुआ था, तब से तीन साल हो गए। तीन साल में मुझे वॉयस सैंपल के लिए किसी एजेंसी ने कोई समन नहीं भेजा, न मुझसे संपर्क किया। किसी भी व्यक्ति का वॉयस सैंपल लेने के लिए कोर्ट में जाने की जरूरत पड़ती है। जब ये 2020 में कोर्ट गए तो कोर्ट ने साफ कहा कि अभियोजन पक्ष दूसरे उद्देश्यों के लिए इसका प्रयोग करना चाहता है, मना कर दिया। डेढ़ साल तक ये सोते रहे। फिर एजेंसियों पर मुख्यमंत्री का जवाब आता है तो दोबारा हायर कोर्ट में अपील करते हैं, फिर अपील खारिज हो जाती है। हाई कोर्ट कहता है सैंपल नहीं दिया जा सकता, फिर भी यह कहते हैं कि वॉयस सैंपल दीजिए। संजीवनी घोटाले में नाम आने पर Gajendra Singh ने कहा, मेरे परिवार में से किसी भी व्यक्ति का संजीवनी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी से कोई संबंध नहीं है। मेरे परिवार को कोई भी मेंबर उस सोसाइटी में सदस्य नहीं है। मैं संजीवनी के मालिक को जरूर जानता हूं, लेकिन जान पहचान अपराध नहीं है। अब संजीवनी ने कोई फ्रॉड किया, उसके खातों की ऑडिट करने का काम तो राज्य सरकार का था, सरकार की भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है। आप उनके खातों को हर साल सर्टिफाइड कर रहे थे, उस वक्त गड़बड़ी क्यों नहीं पकड़ी? संजीवनी के मालिक की तारीफ वाले वीडियो पर Gajendra Singh ने कहा, संजीवनी के मालिक और उनके फादर को मैं जानता हूं, किसी व्यक्ति को जानना अपराध नहीं होता। वे कई तरह के बिजनेस करते थे, उनके स्कूल के प्रोग्राम में गया था। अब वे जो कुछ काम कर रहे हैं, वे चाहे स्कूल चला रहे हों या दस तरह के दूसरे बिजनेस करते थे। तब मैंने कहा था कि परफेक्शन के साथ काम करते हैं, अब पॉलिटिकल लीडर के तौर पर कार्यक्रम में जाऊंगा तो तारीफ ही करूंगा।